Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय संविधान की ये थर्ड क्लास है। इससे पहले हम लोगों ने दो क्लासें कंप्लीट कर चुकी है। आप लोगों ने नहीं देखी तो बहुत इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन से पच्चीस क्वेश्चन प्रत्येक क्लास में होते हैं। आपने नहीं देखी तो सबसे पहले जा करके उनको देखिए, उसके बाद में स्टार्ट कर दिए इस वीडियो को, ठीक है, तभी आपको सबसे ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। और मैं ये कहता हूं कि इसमें से आपके कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं होंगे, ये गारंटी के साथ, दावे के साथ कहता हूं, ठीक है दोस्तों। चलो स्टार्ट करता हूं आज का पहला जो क्वेश्चन है, संविधान का अनुच्छेद, संविधान का अनुच्छेद 370 किस राज्य पर लागू होता था? लागू होता था कब तक लागू होता था? 31 अक्टूबर 2019 तक, 31, लेकिन 6 अगस्त को ही क्या हुआ था? लोकसभा से पास हुआ, राज्यसभा में पहुंचा 2019 को, और फिर क्या हुआ? 9 अगस्त को, 9 अगस्त को क्या हुआ? राज्यसभा से पास हुआ और 13 अगस्त को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई 11 अगस्त को। और उसकी मंजूरी मिलने के बाद में क्या हुआ कि 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर राज, जम्मू कश्मीर का 370 जो होगा उसकी जगह पे क्या हुआ, इसे दो यूनियन टेरिटरी में विभाजित कर दिया गया, एक जम्मू कश्मीर, दूसरा लद्दाख। तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोई व्यक्ति भारतीय नागरिक नहीं होगा यदि वह विदेश में पाँच वर्ष से अधिक रह रहा हो, ये बात तो नहीं कही गई। विदेशी न्यायालय द्वारा दंडित किया गया हो, ये भी बात नहीं, दंडित तो किसी को भी किया जा सकता है। स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका हो, बहुत सही। अगर आप दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं तो जिस देश के आप नागरिक होते उसकी तो स्वतः ही समाप्त हो जाती, तो वो नागरिक नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरे देश में रोजगार स्वीकार कर चुके, इससे भी कोई संबंध नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्थानीय सरकारें आधार हैं, स्थानीय सरकारें जो हैं आधार हैं, अभिजात तंत्र का है, धर्मनिरपेक्षवाद का है, लोकतंत्र का है कि आरक्षण का है। तो स्थानीय सरकारें क्या हैं, लोकतंत्र का विकेंद्रीकरण है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number third, Lord Ripon को। किसको? लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। और स्थानीय स्वशासन जो है उन्नीस सौ बानवे डॉक्टर शंकर दयाल की शर्मा की जो गवर्नमेंट थी उस समय राष्ट्रपति थे, राजीव गांधी की गवर्नमेंट के समय पे उन्नीस सौ पचासी में इसे चौरासी में पेश किया गया, लेकिन ये पास नहीं हो पाया।
राज्य लोकसभा से तो पास हो गया, लेकिन राज्यसभा में लंबित पड़ गया। लंबित पड़ जाने के कार्य बाद में मोरारजी देसाई की जब गवर्नमेंट आती है तब भी ये नहीं, लेकिन उसके बाद में क्या हुआ कि उन्नीस सौ बानवे में इसे पास किया गया स्थानीय स्वशासन को, और इसे सबसे पहले राजस्थान के नागौर से लागू किया जाता है। ठीक है, उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या देखते हैं? अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली लोकतंत्र के वास्तविक आधार के विपरीत जाती है? कौन सी विपरीत जाती है? दलीय जो प्रणाली होती वो संसदीय प्रणाली होती, जाति व्यवस्था होती, आर्थिक प्रणाली। तो देखो लोकतंत्र के जो विपरीत, बिल्कुल आधार के विपरीत जाती वो आपकी जाति व्यवस्था। कौन सी जाति व्यवस्था? क्योंकि आर्थिक प्रणाली की बात ही नहीं करता। आर्थिक प्रणाली के आधार पर हम किसी को विभाजित थोड़ी ना करते हैं। लोकतंत्र का मतलब सबका शासन, लोगों का शासन। तो आपका जाति व्यवस्था है क्या होती? इसके विपरीत, बिल्कुल विपरीत होती है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोकतांत्रिक प्रणाली के लिए निम्न में से कौन से तत्व आवश्यक हैं? स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव, अवसर की समानता, अधिकारों का संरक्षण, उपयुक्त सभी। तो लोकतंत्र प्रणाली के लिए उपयुक्त सभी की आवश्यकता होती है, क्योंकि स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव तो होने ही चाहिए। अवसर की समानता अनुच्छेद 16 के बात की गई है, अधिकारों का संरक्षण की भी बात की गई है, तो अनुच्छेद आर्टिकल ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में मूल अधिकार, मूल अधिकार इस देश, किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं, ब्रिटेन के संविधान से, सोवियत संघ, रूस के संविधान से, इनमें से कोई नहीं। तो कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के संविधान से। आर्टि-, अध्याय नंबर थ्री, अध्याय नंबर थ्री क्या है? मौलिक अधिकार से संबंधित है। कितने प्रकार के, कितने मौलिक अधिकार हैं? सात, सात थे, लेकिन वर्तमान में कितने? छह, क्योंकि सातवां संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया है। ब्रिटेन के संविधान से क्या? संसदीय प्रणाली, एकल नागरिकता, न्यायपालिका, ए क्या ब्रिटेन के, ब्रिटेन के संविधान से एकल नागरिकता, संसदीय प्रणाली, ये सब कहाँ से लिए गए हैं? विधि के समक्ष समता, ये सब ब्रिटेन के संविधान। सोवियत संघ रूस से मौलिक कर्तव्य लिया गया, तो कहाँ से? रूस के संविधान से लिया गया। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद भाग में किया गया? भाग नंबर तीन अभी बताया। चार में किसकी बात की गई? राज्य के नीति निर्देशक तत्व। पांच में संघ की बात की गई। छह में किसकी बात की गई? राज्य की बात की गई। सात हमारा निरस्त कर दिया गया था, ठीक है। उसके बाद में आठ में संघ राज्य क्षेत्र की बात की गई। उसके बाद नौ में किसकी बात की गई? नौ तो आपको लोगों को पता होगा, स्थानीय स्वशासन की बात की गई। किसकी? स्थानीय स्वशासन नौ की, स्थानीय स्वशासन नौ का में पंचायतें, नौ का में सहकारी समितियों की बात की गई है।
नौ में पंचायतों से संबंधित है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन भाग दो में, भाग दो में नागरिकता, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत तेज पढ़ा रहा हूँ। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? अनुच्छेद 12 से 35, अनुच्छेद 12 से 34, अनुच्छेद 12 से 36, अनुच्छेद 12 से 32। तो 12 से 35 किसमें? 12 से 35 में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है, ठीक है। 12 में क्या? राज्य से संबंधित। 13 में क्या कहा गया? मूल अधिकारों को उल्लंघन करने वाली, मूल अधिकारों का में हस्तक्षेप करने वाली जितनी भी विधियां होंगी वो शून्य होंगी। 14 में विधि के समक्ष, विधि के समक्ष क्षमता विधियों का समान संरक्षण। 15 में क्या कहा गया बताओ। उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों की आधिकारिकता की आधिकारिकता है कि अधीन आते हैं? किसके? संविधान के उल्लंघन के विरुद्ध संरक्षण, केंद्र और राज्यों के बीच विवाद, राज्यों के बीच परस्पर विवाद कि मूल अधिकारों का संरक्षण। तो किसके? तो इसमें तो उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के अधीन जो आते हैं मूल अधिकारों का संरक्षण करता है। कोई भी क्या करता है? मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है, मूल अधिकारों का संरक्षण प्रदान करता है। अनुच्छेद 32 उच्चतम न्यायालय, अनुच्छेद तीन दो सौ छब्बीस उच्च न्यायालय के तहत अगर कोई भी व्यक्ति मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है तो अनुच्छेद 32 के तहत डायरेक्ट आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। और अगर आपका मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है तो आर्टिकल अनुच्छेद 226 के तहत आप डायरेक्ट कहाँ उच्च न्यायालय जा सकते हैं। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओ प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार थे? तो मैंने बताया 7 थे, अब कितने रह गए इससे? 6 रह गए, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। 61 नंबर क्वेश्चन से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय उठा सकता है? तो अनुच्छेद 32 के तहत। किसके तहत? 32 के तहत। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से संविधान के किस अनुच्छेद के तहत मौलिक अधिकारों का अतिक्रमण करने पर सीधे उच्च न्यायालय में जा सकता है? अनुच्छेद 226 के तहत, आर्टिकल नंबर 226 के तहत। तो ऑप्शन नंबर 1 क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक रिट किसके द्वारा जारी की जा सकती है? रिट जो होती है, एक रिट जो होती है वो किसके द्वारा जारी की जा सकती है? उच्च न्यायालय, जिला न्यायालय, उच्चतम न्यायालय या एक और दो। तो जो होती रिट जो जारी की जा सकती है तो वो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय। तो ऑप्शन नंबर 1 और थर्ड, यहाँ पे 1 और थर्ड, तो ऑप्शन नंबर 1 और थर्ड के तहत रिट जारी की जा सकती है, जिला न्यायालय के थोड़ी ना तहत। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? निम्नलिखित में से किस याचिका के अधीन किसी कर्मचारी को ऐसी कार्यवाही करने से रोका जा सकता है जिसके लिए वह सरकारी तौर पर हकदार नहीं है?
हकदार नहीं है? परमादेश रिट द्वारा, अधिकार प्रच्छा द्वारा, उत्प्रेषण रिट द्वारा, प्रत्यक्षीकरण रिट, रिट द्वारा। तो किसी के तहत जो कोई व्यक्ति भी सरकारी तौर पर सरकारी कर्मचारी नहीं है लेकिन वो कार्य करता है तो वो अधिकार प्रच्छा के तहत उसको रोका जा सकता है। तुम्हारा अधिकार प्रच्छा का क्या अर्थ होता है कि तुम्हारा क्या अधिकार है, ये बताओ। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, निम्नलिखित में से कौन सी रिट स्वतंत्रता का बुलवर्क कहा जाता है? बुलवर्क किसे कहा जाता है? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेषण। उत्प्रेषण तो रिट जो है जिसे बुलवर्क कहा जाता है, बुलावे जिसे बंदी प्रत्यक्षीकरण कहा जाता है। किसे? बंदी प्रत्यक्षीकरण को बुलवर्क कहा जाता है। ठीक है, यह जो रिट होती है ये दोनों के, चाहे कोई, क्योंकि बंदी प्रत्यक्षीकरण जो रिट होती है ये जारी की जाती है जिसे बुलवर्क कहा जाता है, ये चाहे कोई सरकारी व्यक्ति हो या कोई गैर सरकारी हो, दोनों के खिलाफ में। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, निम्नलिखित में से कौन सी निजी स्वतंत्रता का एक आधार है? निजी स्वतंत्रता का कौन सा आधार है? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेषण। तो कौन सी है? तो निजी स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो बात करती है बंदी प्रत्यक्षीकरण। कौन सी बंदी प्रत्यक्षीकरण जो होती है वो निजी स्वतंत्रता का एक आधार होती है। क्या होती है? आधार होती है। उसके बाद में अगला क्या होता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण के तहत आप क्या सीधे उच्चतम न्याय, उच्चतम न्यायालय जा सकते हो, उच्चतम न्यायालय या उच, हाँ, तो ये एक ये निजी स्वतंत्रता का एक आधार होता है। उसके लिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से रिट किसका शाब्दिक अर्थ है? सशरीर प्रस्तुत करो, बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, उत्प्रेरण, अधिकार प्रच्छा। तो सशरीर जो प्रस्तुत करने की बात करती है वो कौन सी रिट करती है? कौन सी रिट करती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण में कहा जाता है सशरीर प्रस्तुत करो। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण का ही अर्थ होता है सशरीर प्रस्तुत करो। अधिकार परीक्षा का क्या होता? तुम्हारा अधिकार क्या है? परमादेश का हम आदेश देते हैं, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कहता है हम आदेश देते हैं तुम। उत्प्रेषण जो क्या होता वहां पर कार्य। उसके बाद में अगला क्वेश्चन होता उच्चतम न्यायालय द्वारा कितने प्रकार की रिट जारी की जा सकती है? उच्चतम जो न्यायालय है वो कितने प्रकार की रिट जारी कर सकता है? कितने प्रकार की? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की, पांच प्रकार की, छह प्रकार की। तो कितने प्रकार की? पांच प्रकार की रिट जारी कर सकता। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। और पांच प्रकार की कौन कौन सी होती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। कौन सी? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। ठीक है, उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समता विधियों का समान संरक्षण, अनुच्छेद सोलह समान अवसर, अनुच्छेद सत्रह उपाधियों का अंत, अनुच्छेद अठारह सैनिक उपाधियों की अनुमति। तो देखो, चौदह तो विधि के समक्ष समता विधियों का समान संरक्षण सही, पंद्रह में धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं, वो तो है नहीं, मैंने बता दिया। अनुच्छेद सोलह क्या है? समान अवसर की अवसर की समानता की बात ये भी सही। अनुच्छेद सत्रह जो है, स्पर्शता, छुआछूत का अंत, यही गलत है, उपाधियों का तो अट्ठारह में है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, भारतीय संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार एक है, राजनीतिक अधिकार, आर्थिक अधिकार, मौलिक अधिकार, धार्मिक अधिकार। तो जीवन का अधिकार मैंने बताया था आर्टिकल 21 के तहत प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता जो है वो मौलिक अधिकार है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अभी भारतीय संविधान द्वारा एक मौलिक अधिकार के रूप में नहीं दिया गया है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो कौन सा भाई नहीं है इसमें? संपत्ति का ही अधिकार जो है वो अब क्या है? अब मौलिक अधिकार नहीं है, अब वो विधिक अधिकार है। मैंने बताया था विधिक अधिकार है, विधिक अधिकार है और चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस संविधान, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संपत्ति का मूल अधिकार अधिकार नहीं रहा? अभी बताया चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 द्वारा। तो ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, चौवालीसवां संविधान संशोधन के अंतर्गत विधिक अधिकार बना दिया गया, शिक्षा का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, न्याय, न्यायिक उपचार का अधिकार या काम का अधिकार। तो किसे बना दिया गया? वो बना दिया गया संपत्ति का अधिकार। तो आर्ट अनुच ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, अब संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची के अंतर्गत किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? इंदिरा गांधी की सरकार थी, मोरारजी देसाई की थी, नरसिम्हा राव की थी कि अटल बिहारी वाजपेयी की थी? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो, तो बताइए किसके उस समय सरकार किसकी थी? उस समय सरकार किसकी थी? तो ऑप्शन बताइए। तो जिस समय चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 हुआ तो 1978 में मोरारजी देसाई की सरकार थी। किसकी? मोरारजी देसाई की सरकार थी।
ठीक है, और उसके बाद में अगला क्वेश्चन से, लास्ट क्वेश्चन से इस क्लास का, निम्नलिखित में से मौलिक अधिकार कौन सा है जिसे डॉक्टर अंबेडकर के संविधान का दिल कहा जाता है? ओहो, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, धर्म का अधिकार या समानता का अधिकार की स्वतंत्रता का अधिकार। तो किसे भैया कहा जाता है? डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के दिल का दिल कहा जाता है किसे? तो वो कहा जाता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अनुच्छेद बत्तीस, आर्टिकल बत्तीस है, उसे क्या कहा जाता है? उसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का दिल कहा था। इसी के साथ में ये क्लास समाप्त होती है। अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, जिससे आपको वीडियो मिलती रहेगी, आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, आपको दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, जय हिंद दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।